हम्म, आज का हमारा पहला क्वेश्चन, डेल्टा टी हम लोग को दिया हुआ है point zero seven minus point double zero five T, T less than equal to eight and point zero six for T greater than eight. तो इसमें हम लोग को निकालना क्या है, कैलकुलेट ए जीरो टू टेन, मैंने दस साल का हम लोग को अक्यूमुलेशन फैक्टर निकालना है। ठीक है, तो कैसे निकालेंगे? Exponential integration zero to eight point zero seven minus point double zero five T D T. ठीक है, e to the power point zero six into two, correct, यही तो होगा ना, क्योंकि एट इयर्स के बाद में तो फोर्स ऑफ इंटरेस्ट कांस्टेंट हो गया है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, exponential point zero seven into eight minus point double zero five by two into sixty four e to the power zero point one two. इसको सॉल्व करके बताइए कितना आ रहा है। विनम्र अरोड़ा, मैं तुमसे आंसर चाहता हूं बेटे, आंसर दो। ग्रेजुएशन, अभी जो लोग भी क्लास ट्वेल्व में हैं, एक फैक्ट शेयर करना चाहूंगा। ग्रेजुएशन के तीन साल के अंदर, मतलब टोटल में छह साल, तीन साल ग्रेजुएशन का और तीन साल आपका जॉब का, छह साल में लोग फेलो बन रहे हैं, फेलो Actuary बन रहे हैं, और सैलरी आसमान छुएगा। पच्चीस लाख मिनिमम सैलरी है, कम नहीं होता है। एक जो फ्रेश I am graduate होता है ना, उसका भी बीस से पच्चीस लाख का रेंज में रहता है। I am ABC का मैं बात कर रहा हूं। तो क्या खराब है, बस मेहनत करना पड़ेगा। ठीक है, जब शादी ब्याह में जाओगे ना और जब मामा जी के पैर छुओगे तो मामा जी जब पूछेंगे बेटा क्या कर रहे हो, तो ऐसे मत बोलना मामा जी मेरा तो फोर्थ अटेम्प्ट है CM1 का, ऐसे मत बोलना, बोलना मामा जी बस दो पेपर बचा हुआ है। तो समझ रहे हो, शादी ब्याह में पूछते हैं ना मतलब, तो इसीलिए।
1.68202, यही आ रहा है ना, 1.68202, विनम्र अरोड़ा, ये आ रहा है तुम्हारा, ठीक है। अब इसके बाद का क्वेश्चन लिखो इसी में, calculate the present value at time t is equal to 0 of a continuous payment stream rho t is equal to 200 e to the power 0.1 t paid from t is equal to 10 to t is equal to 18. समझ गए? मैंने 10 से समझो, मैंने, अरे एक मिनट रुको, लिखो मत। हम लोग, हम लोग के खून में आना चाहिए CM1, मैंने खून में देखो ऐसे पूरा बदन में जाना चाहिए, ठीक है। तो इसको पहले समझते हैं। ये मैंने 10 साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर निकाल लिया। अब इसका जो वैल्यू है, इसका वैल्यू तो 10, पहले टाइम 10 पे आएगा। हम लोग ये जो इक्वेशन बनाएँगे तो 10 से 18 में हो रहा है ये 200 e to the power 0.1 t exponential minus t पे जो पेमेंट हुआ उसको 10 पे लाएँगे, 0.06 ds whole into dt into v 0 to 10 जो है ना, ये क्या करेंगे पता है, 1 बाय 1.68202। सबको समझ में आ गया? हाँ, discounting factor for 10 years is equal to 1 by accumulation factor for 10 years, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व कर लीजिए, इसको अपने बाद में कर लेंगे, पहले पीवी एट टाइम 10 निकाल रहे हैं, सॉल्व करिए इसको पूरा को, तो 200 बाहर आ जाएगा, 10 से 18 e to the power 0.1 t e to the power minus 0.06 t minus 10 dt, तो 200 e to the power 0.6 e to the power 0.1 t e to the power minus 0.06 t dt, 200 e to the power 0.6 10 से 18 e to the power minus 0.04 t dt। Solve करिए इसको फटाफट से और फाइनल आंसर बताइएगा। माने PV at t is equal to 0 is PV at t is equal to 10 into V 0 to 10।
हाँ सही बोले, यहां पर माइनस नहीं होगा, ठीक है। सॉल्व करके बताइए फाइनल आंसर क्या है। कैमरा कोई अपना ऑफ नहीं करेगा, मेरे को क्लास से निकालते एक मिनट नहीं लगेगा, बार बार रिक्वेस्ट करोगे तो भी नहीं एंट्री दूंगा मैं क्लास में। ये गलत है अंश गुप्ता, तुम्हारा आंसर गलत है। और कोई भाई बंधु जो आंसर देना चाहेगा? ओजस्वी धीर जी बताइए आंसर क्या होगा। गलत है, 5125 भी गलत है। और कोई हमारा भाई बंधु? इतना आसान सा आंसर नहीं निकल रहा है। आर्या सौदिया गलत, सही है एकदम, 3047, very good Arya, 3047.33 is the correct answer. Khushi Sharma बिल्कुल सही आंसर है, वेरी गुड। रचित यादव बिल्कुल सही है। फटाफट से बाकी लोग करो। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दो। डेल्टा टी का हम लोग को दिया हुआ है point zero six, point zero five plus point triple zero two T square.
ठीक है, अब इसका क्वेश्चन लिखो, calculate the accumulated value at t is equal to 12 of a continuous payment stream of 100 per annum. Calculate the accumulated value at t is equal to 12 of a continuous payment stream of 100 per annum payable from t is equal to 0 to t is equal to 6. Solve करिए इसको। तो क्या करेंगे, पहले 0 से 6 का करेंगे, फिर 6 से 12 पे लेके जाएंगे। तो 0 से 6 का करने के लिए 0 से 6 रो टी हम लोग को दिया हुआ है 100, एक्सपोनेंशियल टाइम टी पर जो पेमेंट हुआ उसको 6 पे लेके जाएंगे, 0.06 ds whole into D T. तो क्या हो जाएगा, 100 बाहर, 0 से 6 e to the power 0.066 minus t dt, 100 e to the power 0.36 integration 0 से 6 e to the power minus 0.06 t dt. Solve करिए इसको और फाइनल आंसर बताइए। ये मेरा क्या आ रहा है, ये मेरा आएगा AV at t is equal to 6। फिर अगर हम लोग को इसका फाइनल आंसर जो भी आ रहा है AV at t is equal to 12 अगर निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, AV at t is equal to 6 into exponential integration 6 से 12, 6 से 12 point zero five plus zero point triple zero two T square. ठीक है, सॉल्व कर लो इसको।
क्या आ रहा है फाइनल आंसर बताओ। श्रेय गिनोडिया, अनिका बंसल, क्या आ रहा है आंसर बताइए। राशि पारेख आंसर बताइए। सानवी आंसर बताओ। 1078 is the correct answer. A bar N दिया हुआ है अपने को 4, एस बार एन अपने को दिया हुआ है 12। कैलकुलेट डेल्टा करो।
Answer please, answer please. One by six is the correct answer. बहुत सिंपल सवाल। एस बार एन मतलब क्या होता है? E to the power delta n minus one by delta is equal to twelve. E to the power delta n common ले लो, one minus e to the power minus delta n by delta is equal to twelve. तो e to the power delta n is equal to twelve by four which is equal to three. तो three minus one by delta is equal to 12. Therefore delta is equal to 2 by 12 which is equal to 1 by 6. ठीक है, कोई भी दिक्कत, कोई भी डाउट, क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं है, लिखना annuities paid, annuities paid पीएथली, लिखना annuities paid पीएथली, A double N U I T I E S, annuities paid पीएथली। मैंने अब हो क्या रहा है, फॉर एग्जाम्पल समझो एक साल में ना 4 बार पेमेंट हो रहा है, जो एनुअल रेट ऑफ पेमेंट है वो है 1 पर एनम, एन ईयर्स का एनुइटी है। अगर एक साल में 4 बार पेमेंट हो रहा है तो एन ईयर्स में टोटल नंबर ऑफ पेमेंट्स कितना होगा, four N, four N number of payments. Each payment कितने का होगा, वन बाय फोर, क्योंकि पूरा साल में मेरे को 1 रुपए देना है। पूरा साल में अगर मेरे को 1 रुपए देना है तो हर एक क्वार्टर के एंड पे मैं कितना दूँगा, वन बाय फोर। अरियर्स है, ठीक है, इसको केस को हम लोग क्या बोलेंगे, क्वार्टरली इन अरियर, समझ रहे हैं? हर क्वार्टर के एंड पे वन बाय फोर का पेमेंट हो रहा है, तब जाके मेरा जो एनुअल रेट आ रहा है वो आ रहा है 1, ठीक है। तो इसका कैसे बनाएँगे ध्यान देना, एक क्वार्टर का डिस्काउंटिंग फैक्टर क्या होगा, V to the power one by four, क्योंकि एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर क्या होता है वी, तो एक क्वार्टर का डिस्काउंटिंग फैक्टर क्या होगा, V to the power one by four. ध्यान देना, तो पहले साल का मैं प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहा हूँ, तो पहले साल का अपने क्या करेंगे, one by four V to the power one by four, ये पहला पेमेंट हुआ एक क्वार्टर के बाद का, ठीक है, सबको ये समझ में आ रहा है। फिर हाफ ईयर के बाद में जो पेमेंट होगा one by four V to the power half, फिर 3 क्वार्टर के बाद में one by four V to the power three by four, एक साल के बाद में वन बाई फोर we, उसके बाद में जो सेकेंड ईयर है one by four V to the power one plus one by four, क्यों, फिफ्थ क्वार्टर के एंड पे, मतलब एक साल और एक quarter, plus plus one by four V to the power one plus two by four plus one by four V to the power one plus three by four plus one by four V square. तो इस तरीके से हम लोग जाएँगे।
ठीक है, तो dot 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 last payment मेरा क्या हो जाएगा, dot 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 last payment मेरा क्या हो जाएगा, one by four V to the power N. ठीक है, तो वन बाई फोर वी, तो टोटल नंबर ऑफ पेमेंट्स कितना हो रहा है इसमें, four N number of payments. Payment का अमाउंट सेम है क्योंकि लेवल एनुइटी है, खाली डिस्काउंटिंग फैक्टर बढ़ते जा रहा है। पहला एक क्वार्टर, फिर दो क्वार्टर, फिर तीन क्वार्टर, फिर चार क्वार्टर। चार क्वार्टर मतलब एक साल, पांच क्वार्टर मतलब एक साल एक क्वार्टर। ठीक है, v to the power n मतलब फोर एन क्वार्टर्स। ठीक है, अब ये क्या बन गया, कोई बता सकता है ये क्या बन गया? ये जीपी बन गया, ये जीपी बन गया, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। ठीक है, इसमें आर क्या है कमेंट बॉक्स में बताना, what is R, what is R in this, v to the power one by four. ठीक है, फर्स्ट टर्म क्या है, one by four v to the power one by four, तो इसको जीपी रेशियो लगाओ, कुछ नहीं है, एक क्वार्टर का डिस्काउंटिंग फैक्टर क्या होगा, v to the power one by four. पहला पेमेंट एक क्वार्टर बाद हो रहा है तो एक क्वार्टर टान रहे, फिर दो क्वार्टर टान रहे, दो क्वार्टर मतलब क्या, आधा साल, इसलिए v to the power half. ठीक है, बहुत सिंपल। और payment amount is one by four, तो पेमेंट का amount into discounting factor is equal to the present value. ठीक है, सबको प्रेजेंट वैल्यू में ला के सम कर सकते हैं। ठीक है, तो अब इसको जीपी लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, one by four v to the power one by four, one minus r to the power n. N यहां पर नंबर ऑफ टर्म्स है, तो नंबर ऑफ टर्म्स क्या हो जाएगा, four n number of terms है, four n number of terms है। ठीक है, क्योंकि टोटल नंबर ऑफ पेमेंट्स कितने हो रहे हैं, फोर एन, क्योंकि एन ईयर्स है और एक साल में चार बार। ठीक है, बाय वन माइनस आर। ठीक है, अच्छा अब एक काम करो, ये वाला पार्ट को डिनोमिनेटर में ले जाओ, ये वाला जो पार्ट है ना, एक मिनट, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट को डिनोमिनेटर में ले जाओ। तो देखो कैसे करेंगे, one minus v to the power n, क्योंकि four n into one by four, one minus v to the power n हो जाएगा। डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर देखो कैसे जाएगा ये, one minus v to the power one by four by v to the power one by four into one by four आता तो ये फोर ऊपर आ जाएगा ना। डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर में देखो, न्यूमरेटर से कोई चीज अगर जाता है तो वो डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर में जाएगा। अब ये जब वन बाई फोर नीचे जाएगा तो फोर हो जाएगा ना, आप लोग खुद करके देख लीजिए, ये जाएगा डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर में, तो यहां पर वन बाई फोर मतलब क्या, फोर। अरे ये जो वन बाई फोर है इसको अपने वन बाई फोर नॉर्मली लिख सकते हैं ना, मतलब ये फोर तो डिनोमिनेटर में है, तो अल्टीमेटली आएगा क्या, देखो One minus v to the power n by one by discounting factor for one quarter is equal to accumulation factor for one quarter, and accumulation factor for one quarter is what? 4 तो अपना बाहर में है ही, 1 plus I to the power 1 by 4 minus v to the power 1 by 4, v to the power 1 by 4 cancel, तो ये मेरा फाइनल आएगा। चेक करो पहले इसको, ठीक है। अब एक बात एकदम ध्यान से सुनना, अगर मान लो मेरे को आई दिया हुआ है और अगर मेरे को आई फोर निकालना है तो मैं क्या इक्वेशन बनाऊंगा? 1 प्लस आई, जो कि एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर है, 1 plus I four by four whole to the power 4। तो अब क्या करेंगे, 1 plus I to the power 1 by 4 minus 1 whole into 4 is equal to I four, ठीक है। तो, तो अब ये वाला जो पूरा पार्ट है देखो यहां पर एज इट इज है, हाँ, तो नीचे में क्या आ जाएगा पता है, 1 minus v to the power n by I four. इसको बोलते हैं working in years but the payment is in quarters. तो एक टाइम पीरियड जिसमें मैं काम कर रहा हूं उसमें मल्टीपल टाइम्स पेमेंट हो रहे हैं। We were working in years because हमने इंटरेस्ट रेट एनुअल लिया है, बट एक साल में 4 बार पेमेंट हो सकता है, 12 बार पेमेंट हो सकता है, ठीक है। तो इस, this is how we will proceed. अब इसको आराम से देख के पहले कॉपी करो।
Continuous, Arya Saudia, continuous payments हो रहे थे, मतलब जैसे पेमेंट स्ट्रीम है ना वैसे ही हो रहे थे। लेवल एनुइटी पेड कंटिन्यूअसली में क्या हो रहा था, उसमें कंटिन्यूअस पेमेंट्स हो रहे थे, स्ट्रीम ऑफ पेमेंट्स, और टाइमिंग ऑफ पेमेंट पता नहीं था। लेकिन यहां पर तो मेरे को exact time of timing of payment पता है और फिक्स टाइम इंटरवल्स में हो रहे हैं। आप इसको मेजर कर सकते हो, उसको मेजर नहीं कर सकते हो, ठीक है। यहां पर क्या हो रहा है, अगर पूरा साल में सौ रुपया देना है तो हर क्वार्टर में पच्चीस पच्चीस रुपए देना है। वहां पर क्या हो रहा था, पूरा साल में सौ देना है, कभी एक दो, कभी दो दो, कभी नहीं तो चलेगा वैसा, लेकिन पूरा साल में सौ देना है। ये नोट में लिख लेना। इसका नोटेशन होता है annuity is for N years और एक साल में चार बार पेमेंट हो रहा है, एक साल में चार बार पेमेंट हो रहा है तो ऊपर में फोर लिखते हैं। अब ध्यान देना, अब जैसे इसका जो नोटेशन होता है, बेटा टाइप करो, बेटा टाइप करो। अब जैसे इसका जो नोटेशन होता है वो होता है A N P, then I will clear it after the class. Lengthy doubt I don't, माने इसमें किस पार्ट में प्रॉब्लम हुआ तुमको, ठीक है, ठीक है, ठीक है, I will clear it after the class, ठीक है। तो ए एन पी, अब ध्यान देना, एन यहां पर क्या है, यहां पर अमाउंट आएगा, ठीक है, यहां पर एक अमाउंट आता है, ये तुम्हारा नंबर ऑफ ईयर्स हो गया, और यहां पर at the rate I percent आएगा। तो ये तीन चीज जो है ये तीनों सेम टाइम पीरियड का होना चाहिए, जैसे for example hundred rupees per annum is the rate of payment, but it will be paid in quarters. तो हर क्वार्टर में 25 मिलेगा। पेमेंट क्वार्टरली हो रहा है, but hundred rupees is the rate of payment per annum. ठीक है, 5 साल के लिए, एंड 8% एनुअल रेट है, तो 100 A four five at the rate eight percent. अब एक चीज समझना, यहां पर ये 100 भी एनुअल है, ये 5 भी एनुअल है और ये रेट भी एनुअल है, तो तीनों एनुअल हुए। ये तीनों सेम टाइम पीरियड का होना चाहिए, तभी आपका आंसर सही बैठेगा। और ऐसा जरूरी नहीं है कि तुमको एनुअल में ही करना है, तुम किसी में भी कर सकते हैं। तुम इसको हाफ ईयर में भी कर सकता है, तुम इसको क्वार्टरली में भी कर सकता है, तुम तुम्हारा जैसा मन तुम वैसे कर सकता है। ठीक है, अब जैसे कंसिस्टेंसी रहना चाहिए, ये चीज हमेशा दिमाग में रखना कि कंसिस्टेंसी नहीं रहेगा तब फिर दिक्कत आएगा। कंसिस्टेंसी हमेशा रहना चाहिए। N denotes the number of time periods. और ये जो P है, ये जैसे मान लो पेमेंट क्वार्टर्स में हो रहा है, ठीक है, लेकिन काम साल में कर रहे हैं, तो एक साल में कितना बार पेमेंट होगा? 4 बार। तो देखो ऊपर में 4 आया है। अगर एक साल में 12 बार पेमेंट होता तो ऊपर में 12 आता, एक साल में 2 बार पेमेंट होता तो ऊपर में 2 आता, provided we are working in years. ठीक है, पीएचली मतलब जिस टाइम पीरियड में आप काम कर रहे हैं उस टाइम पीरियड में कितना बार पेमेंट हो रहा है। ठीक है, एक एग्जांपल देंगे तब समझ में आएगा। एक क्वेश्चन लिखो, एक क्वेश्चन लिखो, find the value of an annuity, find the value of an annuity, value नहीं present value, find the present value of an annuity of 160 per annum, 160 per annum payable quarterly in arrears. Present value of an annuity of 160 per annum payable quarterly in arrears for for 4 years. Find the present value of an annuity of 160 per annum payable quarterly in arrears for 4 years at a rate of interest of at a rate of interest of 12% per annum, 12% per annum, convertible half yearly. Find the present value of an annuity of 160 per annum payable quarterly in arrears for 4 years at a rate of interest of 12% per annum, convertible half yearly. अब एकदम ध्यान से सुनना, सब चीज अलग-अलग दिया है इसमें मैंने, ठीक है। हम लोग को प्रेजेंट वैल्यू निकालना है और पेबल क्वार्टरली इन अरियर्स बोला है, पेबल क्वार्टरली इन अरियर्स बोला है, ठीक है, ठीक है। अब एक जनरल चीज जो मैंने आप लोग को उस समय बताना भूल गया, इसका जो जनरल जो होता है वो ये होता है। अब जैसे मान लो ए एन पी है ना, तो इसका आंसर पता है क्या आएगा, 1 minus V to the power N by I P. माने अगर मान लो साल में काम कर रहे हैं और पेमेंट हाफ ईयरली हो रहा है तो नीचे में आई टू आएगा, ठीक है, where P is the frequency of payment in the time period in which you are working. If you are working in half years and the payment is monthly, तो पी के जगह में 6 आना चाहिए, क्योंकि एक हाफ ईयर में 6 महीना होता है, मतलब 6 पेमेंट होगा, ठीक है। If you are working in quarters and the payment is monthly, then P के जगह में 3 आना चाहिए, क्योंकि एक क्वार्टर में 3 महीना होता है, ठीक है। हाँ, तो ये जो है ये जनरल फॉर्मूला है। अब अगर मान लो ऐसा आ जाए आपके एग्जाम में ए ड्यू एन पी, तो क्या होगा, 1 minus V to the power N by DP. Advance में डीपी हो जाता है। क्यों बोलो तो, क्योंकि जब अपने नॉर्मल एनुइटी किए थे तो नॉर्मल एनुइटी में क्या हुआ था अपना, नीचे में आई आया था अरियर्स में और एडवांस में नीचे में डी आया था। तो अभी अपने जब पीएथली कर रहे हैं तो नीचे में आईपी आएगा और एडवांस वाले में डीपी आएगा, ठीक है। हाँ, अच्छा, अब एकदम ध्यान देना। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन अगर समझ में आ गया, इसको अपने 3-4 मेथड से करेंगे। जैसे एक और नोट लिखो, यहां पर नोट, नोट लिखो, नोट में लिखना, नोट में लिखना, हिंदी में लिखवा रहे हैं, कॉन्वेंट वाले बच्चों को थोड़ा दिक्कत होगा, हिंदी में लिखवा रहे हैं, मेरा इंग्लिश उतना अच्छा नहीं है, तो लिखना जिस टाइम पीरियड में काम कर रहे हैं, ऐसे लिखो, जिस टाइम पीरियड में काम कर रहे हैं उस टाइम पीरियड में, जिस टाइम पीरियड में काम कर रहे हैं, कॉमा, उस टाइम पीरियड में मिनिमम एक पेमेंट हो जाना चाहिए। उस टाइम पीरियड में मिनिमम एक पेमेंट हो जाना चाहिए। सर समझाइए। अब एक बात समझना, अगर मान लो मैं क्वार्टर्स में काम कर रहा हूं तो एक क्वार्टर में एक पेमेंट हो जाना चाहिए। अगर मान लो पेमेंट हाफ ईयरली है तो तुम क्वार्टर्स में काम नहीं कर सकते, क्योंकि क्वार्टर्स में तो कोई पेमेंट ही नहीं हो रहा है। पेमेंट हाफ ईयरली है तो या तो हाफ ईयरली में काम करो या फिर उसका मल्टीपल में काम करो। पेमेंट क्वार्टर्स में है तो तुम मंथ्स में काम नहीं कर सकता, तुम क्वार्टर्स में, हाफ ईयर्स में, ईयर्स में काम कर सकता है। पेमेंट ईयरली है तो ईयरली है तो तुम हाफ ईयरली क्वार्टर्स में काम नहीं कर सकता है, ठीक है। पेमेंट मंथली है तो तुम मंथ्स में काम करो, क्वार्टर्स में काम करो, फोर मंथ्स में काम करो, सिक्स मंथ्स में, ईयरली जैसे काम करने करो, ठीक है। माने जिस भी टाइम पीरियड में काम कर रहे हो उस टाइम पीरियड में मिनिमम एक पेमेंट तो हो जाना चाहिए, and multiples. Okay, are you getting this thing? अब जैसे क्वार्टरली इन अरियर है तो मिनिमम टाइम पीरियड किसमें काम कर सकते हैं? क्वार्टर्स में, हाफ ईयर में काम कर सकते हैं और ईयर्स में काम कर सकते हैं। अपन तीनों में करेंगे, ठीक है, अपन तीनों में करेंगे। तो जैसे देखो यहां पर बना लिया, यहां पर बनाया क्वार्टर, यहां पर बनाया हाफ ईयर और यहां पर बनाया ईयरली। ये मैंने यहां पर बना लिया। तो अगर देखें तो 160 है रेट ऑफ पेमेंट ईयरली का, तो हाफ ईयरली का 80 हो गया, क्वार्टरली का 40 हो गया, क्योंकि पेमेंट क्वार्टर्स में हो रहा है। रेट ध्यान देना, 12% कन्वर्टिबल हाफ ईयरली, मतलब ये आई टू दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है? 0.12। तो हाफ ईयरली इफेक्टिव रेट, रुक जाओ एक minute, half yearly effective rate क्या होगा? आई टू बाई टू, तो आई टू बाई टू मेरा क्या हो जाएगा? 0.06। तुम लोग को निकालना है आई फोर बाई फोर और आई, फटाफट से निकाल के बताओ कितना कितना आ रहा है, फटाफट से निकाल के बताओ। आई टू बाई टू दिया हुआ है 0.06 या फिर आई टू दिया हुआ है 0.12, उससे निकालो आई फोर बाई फोर और आई 0.1236 हो गया मेरा आई। अब आई फोर बाई फोर निकालो फटाफट से, अनमोल चोखानी आई फोर बाई फोर बेटा, I four by four, I four नहीं। कनिष्ठ नहाटा नालायक 29% लिख रखा है। आकाश भौमिक नालायक 0.02956। फिर जब एग्जाम आएगा, एग्जाम से निकल के फोन करेगा, भैया बहुत अच्छा किया, एकदम आग ही लगा दिया, बस अब बताइए नेक्स्ट पेपर कौन सा करना है। ऐसे ऐसे आएगा नंबर 0.291 टू 29% कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है 0.02956, ठीक है। तो ये मेरा सब निकल गया। अब एक बात सुनना, अब एक बात सुनना, लेवल एनुइटी जो एकदम नॉर्मल वाला जो कल किए थे उसका मतलब क्या है? लेवल एनुइटी जो कल किए थे एकदम नॉर्मल वाला, उसका मतलब क्या है? जिस टाइम पीरियड में काम करे उस टाइम पीरियड में एक पेमेंट हो रहा है, तो पेमेंट क्वार्टर्स में है, पेमेंट क्वार्टर्स में है और क्वार्टर्स में ही काम करे, मतलब क्या हो गया? Normal level annuity, PF VF का कोई झमेला ही नहीं है। 4 साल तक बोला है, 4 साल तक। अच्छा, 4 साल तक देखें तो क्वार्टरली कितना टाइम पीरियड हो गया? 16, यहां पर 8 और यहां पर 4। अब अगर देखें एक, एक मतलब समझो एक चीज, यहां पर क्या है, ये हो गया टाइम पीरियड्स, ये हो गया टाइम पीरियड्स। नेक्स्ट बनाएंगे पेमेंट पर पीरियड, तो पेमेंट पर पीरियड यहां पर 1 होगा, यहां पर 2 होगा और यहां पर 4 होगा। बोलो हाँ, नहीं समझा क्या? अरे क्वार्टर्स में काम कर रहे हैं तो एक क्वार्टर में तो एक ही पेमेंट होगा ना, एक हाफ ईयर में 2 और एक ईयर में 4। समझ में आ रहा है? हाँ, तो फंक्शन क्या बनाएंगे ध्यान देना। 40 is the payment every quarter, present value निकालना है अरियर्स में, तो 16 क्वार्टर्स का A16, और रेट ऑफ इंटरेस्ट लेंगे क्वार्टरली इफेक्टिव, और क्वार्टरली इफेक्टिव रेट क्या आ रहा है? 0.02956। रुक जाओ, कॉपी मत करना, गलत किए हैं, कॉपी मत करना। यहां पर 80, क्योंकि हाफ ईयर में 80 का पेमेंट होगा, A8 क्योंकि 8 is the number of half years और एक हाफ ईयर में 2 बार। एंड रेट कौन सा लेंगे? हैं? रेट कौन सा लेंगे? रेट लेंगे half yearly effective rate which is 0.06। रुक जाओ, खत्म नहीं हुआ, गलत कर रहा हूं, रुक जाओ।
इतना सा है तुम लोग, इतना सा मेरे पास इतना सा आता है, आंख भर आता है जब हम देखते कोई नया बच्चा आता है तो जेब तो भरता ही और आंख भी भर जाता है मेरा। तुम लोग इतना इतना सा आता है मेरे पास, तुम लोग को एबीसीडी भी नहीं आता, हम सिखाते सब, ठीक है। ये 160 A four four, क्योंकि एक साल में चार पेमेंट, रेट क्या दिया हुआ है एट द रेट 0.1236। अब सुनो, अब रुक जाओ, इसमें कोई झमेला नहीं है, रुको मेरे साथ साथ, मेरे साथ साथ रुको, ये तीन तक ठीक था। अब देखो ये जो इक्वेशन है, ये जो इक्वेशन है देखा तो ये आगे बढ़ गया, अनमोल चोखानी आगे बढ़ गया, मैं बोला मेरे साथ साथ रहो, रुक जाओ अभी। ये जो इक्वेशन है, एक बात बोले, अपने मोहल्ले में तो कुत्ता भी शेर होता है। इसका मतलब पता है क्या है? इसका मतलब ये है कि जब हम लोग हाफ ईयर में काम करेंगे, जब हम लोग हाफ ईयर में काम करेंगे तो हाफ ईयर का आई कौन, जो लोग मेरे से रिलेट कर पा रहे समझना चीज को, अगर हम लोग क्वार्टर्स में काम कर रहे हैं तो क्वार्टर्स का आई कौन, आई मतलब क्या होता है? हम लोग आज तक आई का मतलब क्या सीखे हैं? Annual effective rate of interest. एक साल को एक कंप्लीट पीरियड मानते हैं स्टैंडर्ड, तो उसको नाम दिया गया आई। एक साल का खंडन करेंगे, चार दो दो करेंगे तो हाफ ईयर बनेंगे, चार करेंगे तो क्वार्टर बनेंगे। अब क्वार्टर के मोहल्ले में घुसिए तो क्वार्टर का आई कौन? आई फोर बाई फोर। अगर मैं एक क्वार्टर को एक पीरियड मान रहा हूं तो क्वार्टर का आई कौन? I four by four. Half year का आई कौन? I two by two. Year का आई कौन? आई। समझा? एक हाफ ईयर को अगर एक पीरियड मानेगा तो हाफ ईयर का जो, अगर हम लोग ईयर वाइज देखेंगे तो I two by two is half yearly effective rate. समझो, अगर एक साल को एक पीरियड मान रहा है तो आधे साल का इफेक्टिव रेट है I two by two, but अगर एक हाफ ईयर को एक पीरियड मान रहा है तो वो तो आई हुआ ना उसका। मतलब जब अपने हाफ ईयर में काम कर रहे हैं तो अपना ये आई है, जब अपने क्वार्टर्स में काम कर रहे हैं तो अपना ये आई है, और जब अपने ईयर में काम कर रहे हैं तो अपना ये आई है। ये चीज समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। ऐसे थोड़ी ना इतना फीस है, पढ़ा के निकल जाएगा तुम लोग को समझ में नहीं आएगा क्या पढ़ाया, बोले तो ऐसे थोड़ी ना इतना फीस है। ये ये चीज दस साल से कर लो कुछ फर्क ही नहीं पड़ता है। ये समझना पड़ेगा कि जिस टाइम पीरियड में ये समझना पड़ेगा कि जिस टाइम पीरियड में काम हो रहा है वो उसका आई, उसका इफेक्टिव, उसका आई। कंफ्यूजन पता है कहां होगा? कोई सोच पा रहा है? हम लोग पीएच का फॉर्मूला में क्या सीखे, नीचे में आईपी आएगा, ठीक है। तो तुम लोग क्या करोगे जब इसका हम लोग बनाएंगे, देखो इसका तो बहुत इजी है, 40 1 minus 1.02956 to the power minus 16 by 0.02956। ये तो नॉर्मल लेवल एनुइटी से तो सॉल्व कर लेंगे, ये तो कोई झमेला है ही नहीं, ये तो मुद्दा है ही नहीं, ठीक है। इसमें आ जाओ, ये जो है 80 A28 at the rate 0.06, चीर हरण कर देंगे आज इसका। देखो 80 1 minus point zero six, sorry 1 minus 1.06 to the power minus eight by I two आएगा ना नीचे, अगर अपने एनुइटीज पेड पीएचली वाले फॉर्मूला के हिसाब से जाएं तो। अरे आई टू कैसे निकालेंगे? एक तो आई टू क्वेश्चन में दिया हुआ है, वो तो आई के हिसाब का आई टू है, लेकिन अभी आई कौन, अभी आई 0.06, हाफ ईयर का आई कौन 0.06, तो 0.06 के हिसाब का आई टू निकलेगा, मतलब 1.06 to the power half minus one whole into two, ठीक है। इसको सॉल्व करिए और यहां पर बैठाइए, रुक जाओ। अब अगर 160 A44 करेंगे एट द रेट 0.1236, 160 1 minus 1.1236 to the power minus four by I four. अब यहां का आई कौन, 0.1236, तो 0.1236 को लेके आई फोर निकालेंगे। एंड सच बात बताएं क्या, हाँ सच बात बताएं क्या, छोड़ो तुम लोग खुद से ही करो उसको, उसके बाद बताएंगे। निकालो तो फटाफट से, ये वाला आई टू कितना आ रहा है और ये वाला आई फोर, फटाफट तीनों को सॉल्व करो। तीनों को सॉल्व करने से आंसर तीनों से सेम आएगा, तीनों को आप लोग सॉल्व करेंगे आपका आंसर बिल्कुल सेम आएगा। चलिए सॉल्व करिए, सॉल्व करिए फटाफट से, तीनों मेथड से सॉल्व करो, आंसर देखो बिल्कुल सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है।
यस, आ रहा है तीनों से सेम आंसर। चलो चलो चलो, कितना आ कितना रहा है वैसे आंसर? 504, 504 बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो। Find the present value of an annuity due. Find the present value of an annuity due of 600 per year. Find the present value of an annuity due of 600 per year paid in semi-annual installments for 8 years if the interest rate is 5% convertible quarterly. Find the present value of an annuity due of 600 per year paid in semi-annual installments for 8 years if the interest rate is 5% convertible quarterly. Full stop. सुनिए, हाफ ईयरली पेमेंट्स और एनुइटी ड्यू बोला है मतलब एनुइटी एडवांस में, एनुइटी ड्यू बोला है मतलब एनुइटी एडवांस में, ठीक है। तो एडवांस को अपने देखो कैसे करेंगे, ध्यान देना। एडवांस है ना, एडवांस है, ठीक है। तो दो कॉलम बनाएंगे, हाफ ईयरली, ईयरली। तो half yearly rate of payment कितना हो जाएगा 300, और ईयरली हो जाएगा अपना 600। 8 साल है तो अगर अपने देखे रेट पर पीरियड, यहां पर आ जाएगा नंबर ऑफ पीरियड्स, तो यहां पर आ जाएगा 16, यहां पर आ जाएगा 8, यहां पर आ जाएगा पेमेंट पर पीरियड, यहां पर आ जाएगा 2, यहां पर आ जाएगा 1, सॉरी सॉरी यहां पर आ जाएगा 1, यहां पर आ जाएगा 2। अब अपने को बोला आई फोर दे दिया है, तो इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट, तो एक काम करो, आई फोर दिया हुआ है ना, आई टू बाई टू निकालो और आई निकालो, फटाफट से निकालो। आई टू बाई टू निकालो और आई निकालो, फटाफट से निकाल के बताओ कितना आ रहा है। Point zero five nine four. Okay, I two by two point zero two five one five six है ना, सही बोला तो मैं? आई कितना आ रहा है, ये नहीं आ रहा है क्या? Point zero five nine four नहीं आ रहा है क्या?
Point zero five zero nine four five. I यही आ रहा है क्या सारा जी? आई क्या आ रहा है आपका? Point zero five zero nine four five और आई टू बाई टू आ रहा है point zero two five one five six. तो हम्म ठीक है। अब इसका इक्वेशन देखना, थ्री हंड्रेड एट यू सिक्सटीन, ऊपर में कुछ नहीं होगा क्योंकि हाफ ईयर में पेमेंट हो रहा है, हाफ ईयर में ही काम कर रहे हैं। At the rate point zero two five one five six, और यहां पर क्या आ जाएगा six hundred eight U eight two, यहां पर भी अपने को क्योंकि प्रेजेंट वैल्यू निकालने बोला है, at the rate point zero five zero nine four five, तो ये तो नॉर्मली सॉल्व हो जाएगा। Three hundred one minus one point zero two five one five six to the power minus sixteen by point zero two five one five six by one point zero two five one five six, ठीक है। और इसको आई मान के डी टू निकालो। आई अगर ये है तो डी टू क्या होगा, क्योंकि एट यू है ना तो डी टू आएगा। तो six hundred one minus one point zero five zero nine four five to the power minus eight by D two निकालो और बताओ कितना आ रहा है, और दोनों से सॉल्व करो, आंसर बिल्कुल सेम आएगा। बताइए आंसर कितना आ रहा है। डी टू निकालो कितना आ रहा है, डी टू निकाल के बताओ कितना आ रहा है, point zero two four five three eight.
ना, ये नहीं आएगा D two. Point zero four nine zero is the correct answer. Point zero four nine zero, yes this is the correct D two. अब सॉल्व करके बताइए आंसर कितना आ रहा है। Four zero one zero point one five four is the correct answer. Yes, very good. आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। यहां तक एकदम अच्छे से पढ़िए। एंड अभी जो दो Classes हुए हैं इसको मैं डाल दूंगा बहुत जल्दी, लिंक्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। Thank you all of you and, uh, just give me one moment.